इस वक्त भले ही पूरी दुनिया का ऑटोमोबाइल सेक्टर मंदी से लड़ रहा है, लेकिन इसका फ्रैंकफर्ट ऑटो शो को देखकर यही लगता है कि कंपनीज को जल्द ही वक्त बदलने की उम्मीद है। यही वजह है कि कंपनीज ने अपनी नई कारों को यहाँ शोकेस किया था और ऐसे में Volkswagen ने अपनी पहली इलेक्ट्रिक कार ID.3 को पेश किया था। आज हम आपको इसके बारे में बता रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। और आगे बढ़ने के पहले प्लीज आप हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे कोई भी वीडियो मिस ना करें। Volkswagen की इस ID.3 कार के बारे में बात करें तो ये नई ID.3 तीन वेरिएंट्स में लॉन्च होगी, जो कि ID.3 first, ID.3 first plus और ID.3 first max है। और ये कार एक कॉम्पैक्ट हैचबैक कार है। बैटरी और पावर की अगर बात करें तो फुल चार्ज करने पर यह कार 330 से 550 किलोमीटर तक चल सकती है। सबसे पहले बेस वेरिएंट की अगर बात करें तो इस वेरिएंट में 45 kWh की बैटरी दी गई है, जिसे सिंगल चार्ज करने पर कार 330 किलोमीटर तक चल सकती है। दूसरे वेरिएंट ID.3 first plus की अगर बात करें तो इस वेरिएंट में अट्ठावन kWh की बैटरी दी गई है और ये फुल चार्ज होने पर 420 किलोमीटर तक चल सकती है। तीसरे और top variant ID.3 first max की अगर बात करें तो इस वेरिएंट में 77 kWh की बैटरी दी गई है और इसे फुल चार्ज करने पर कार 550 किलोमीटर तक चल सकती है। फीचर्स की अगर बात करें तो इस कार में head up display, cruise control, rear view camera, keyless entry, two USB port, panoramic sunroof, navigation system, ambient lighting, DAB plus digital radio और बीट साउंड सिस्टम जैसे फीचर्स देखने को मिलेंगे। साथ ही इस कार में फुल कलर इंस्ट्रूमेंट कंसोल और 10 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम जैसे बेहतरीन फीचर्स दिए गए हैं। और हम आपको बता दें कि Volkswagen ने इस कार के केबिन को काफी हाईटेक बनाया है, जिसमें ज्यादातर टच सेंसिटिव बटन्स दिए गए हैं। इसी के साथ आप अपना स्मार्टफोन भी ID3 ऐप की मदद से कार के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। बात करें लुक की तो इस कार में इंजन नहीं दिया गया, इसीलिए इस कार का बोनट छोटा है, जिसकी वजह से कार के भीतर पैसेंजर सिटिंग एरिया स्पेस भी ज्यादा है। फाइनली अब बात करें कीमत और लॉन्च डेट की तो इस कार की शुरुआती कीमत करीब तीस हजार यूरो यानी करीब तेईस लाख अस्सी हजार रुपए है और कंपनी इस कार का प्रोडक्शन नवंबर से शुरू कर देगी, यानी हमारे अनुमान के मुताबिक इस साल के अंत में या फिर 2020 के शुरुआती महीनों में ये कार लॉन्च हो जाएगी। Volkswagen की इस पहली इलेक्ट्रिक कार ID.3 के बारे में अपनी राय हमें कमेंट में जरूर बताइए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.